Hello students, how are you? आज की hindi कक्षा में आप सबका स्वागत है। तो सभी बच्चे अपनी अपनी hindi भाषा माधुरी भाग तीन की पुस्तक, रफ कॉपी और पेंसिल लेकर ध्यान पूर्वक आज के सेशन को अटेंड करें। हमारा आज का टॉपिक है पाठ नंबर तेरह, Ishwar he deta hai। तो सभी बच्चे अपनी पुस्तक का पेज नंबर 89 निकाल लीजिए। पाठ नंबर तेरह, Ishwar he deta hai। Ishwar मीन्स गॉड, बड़ी ई आधा श शलगम वर, Ishwar. तो बच्चों, इस कहानी को पढ़ाने का हमारा उद्देश्य यह है कि संसार में Ishwar ही सब कुछ देने वाला है। संसार में जो कुछ भी होता है उसकी मर्जी से ही होता है। तो बच्चों, आप इस चित्र में देख रहे हैं कि इसमें एक राजा है, उसके सामने दो व्यक्ति खड़े हैं और राजा के हाथ में एक थाली है जिसमें सोने के सिक्के नजर आ रहे हैं, जिन्हें वह उन दोनों व्यक्तियों को दे रहा है। दोनों व्यक्ति बड़े खुश नजर आ रहे हैं। तो बच्चों, इस तरह का चित्र वर्णन करना आपको एग्जाम्स में भी आ सकता है। अब हम इस चैप्टर की रीडिंग स्टार्ट करते हैं, लेकिन रीडिंग स्टार्ट करने से पहले हम इसके डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग्स डिस्कस करेंगे। प्रस्तुत, प्रस्तुत मीन्स इस, english मीनिंग दिस। प के पैर में पदेन आधा स त को छोटा उ त, प्रस्तुत। माध्यम, माध्यम मीन्स द्वारा, म को आ आधा ध य म, माध्यम। महानता, महानता मीन्स ग्रेटनेस। गुणगान, गुणगान मीन्स प्रेज। सार, सार मीन्स समरी। सर्वोच्च सत्ता, सर्वोच्च मीन्स हाई, सत्ता मीन्स पावर। स व को ओ ऊपर रेफ आधा च च, सर्वोच्च स आधा त त को आ, सत्ता। मर्जी, मर्जी मीन्स इच्छा। दानी, दानी मीन्स डोनर। भिखारी, भिखारी मीन्स बेगर। दान, दान मीन्स डोनेशन। धन, धन मीन्स मनी। भोजन, भोजन मीन्स फूड। आयु, आयु मीन्स एज। सिर झुकाता, बेटा यहाँ पर आपको एक मुहावरा दिया गया है, सिर झुकाना, जिसका english मीनिंग होता है टू बो द हेड। तरबूज वाटरमेलन। खोखला होलो यानी कि खाली। युवा यंग। बूढ़े ओल्ड। दोनों बोथ। दरबार कोर्ट। युवा यंग। तो चलिए नेक्स्ट पेज पे आ जाइए। सब्जी वाले, सब्जी वाले मीन्स ग्रीन ग्रोसर। भोजन, भोजन मीन्स फूड।
बाजार, बाजार मीन्स मार्केट। सोने, सोने मीन्स गोल्ड। सिक्के, सिक्के मीन्स कॉइन्स। स को छोटी ई, आधा क, क को ए, सिक्के। सचमुच, रियली। तो चलिए बच्चों, अब हम इस पाठ की रीडिंग स्टार्ट करते हैं। प्रस्तुत पाठ में कहानी के माध्यम से ईश्वर की महानता का गुणगान किया गया है। कहानी का सार यह है कि ईश्वर ही सर्वोच्च सत्ता है और संसार में जो कुछ होता है ईश्वर की मर्जी से ही होता है। चंदनपुर का राजा जयंत बहुत दानी था। उसके महल के बाहर अक्सर दो भिखारी दान मांगने आते थे। राजा उन्हें दान में धन और खाने को भोजन देता था। तो बच्चों, इस पैरा में बताया गया है कि चंदनपुर का राजा जयंत बहुत दानी स्वभाव का था। उसके महल में हमेशा दो भिखारी दान मांगने आते तो वह उन्हें धन और खाने को भोजन देता था। तो चलिए आगे की रीडिंग करते हैं। दोनों दान लेकर जब जाते तो एक भिखारी जिसकी आयु कम थी राजा के सामने सिर झुकाता और कहता, राजा ने दिया है, राजा ने दिया है। लेकिन दूसरा भिखारी बूढ़ा था, कहता, ईश्वर ने दिया है, ईश्वर ने दिया है। तो बच्चों, इस पैरा को पढ़कर आपने जाना कि वह अपने महल के बाहर आने वाले दो भिखारियों को अक्सर धन और भोजन दान करता था। कम आयु वाला भिखारी दान लेने के बाद कहता कि यह दान राजा ने दिया है। वहीं दूसरी तरफ बूढ़ा भिखारी कहता था कि यह दान ईश्वर ने दिया है। एक दिन राजा ने सोचा, मैं दोनों को खाना और धन देता हूँ। एक तो कहता है मैंने दिया है, लेकिन दूसरा कहता है ईश्वर ने दिया है। मैं देखूंगा कि ईश्वर कैसे देता है। राजा ने एक बड़ा सा तरबूज मंगवाया और उसे अंदर से खोखला करवाकर उसमें सोने के सिक्के भरवा दिए। दोनों भिखारी फिर दान मांगने आए। राजा ने युवा भिखारी को वह तरबूज दान में दे दिया। तो बेटा, इस पैरा में बताया गया है कि राजा ने बूढ़े भिखारी की बात को परखने के लिए एक तरबूज को अंदर से खोखला कर उसमें सोने के सिक्के भरवा दिए और उसे युवा भिखारी को दे दिया। तो चलिए बच्चों, अब अपनी पुस्तक का अगला पेज निकाल लीजिए। राजा ने बूढ़े भिखारी से कहा, आज मैं तुम्हें कुछ नहीं दूंगा, जाओ जाकर ईश्वर से मांगो। बूढ़े भिखारी को कोई दुख नहीं हुआ। उसने कहा, ईश्वर ही मुझे आपसे दिलवाता है, यदि वह चाहेगा तो आज भी देगा। तो बच्चों, इस पैरा में बताया गया है कि राजा ने बूढ़े भिखारी को कुछ नहीं दिया और उससे कहा, जाओ अपने ईश्वर से जाकर मांगो। तो चलो बेटा, आगे की रीडिंग करते हैं। दोनों भिखारी वहां से चले गए। अगले दिन सवेरे राजा ने दोनों भिखारियों को दरबार में बुलाया। राजा ने युवा भिखारी से पूछा, क्या तुमने तरबूज खाया था? तो चलिए बच्चों, अब नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। युवा भिखारी ने कहा, मैंने वह तरबूज बाजार में जाकर एक सब्जी वाले को बेच दिया। उससे जो पैसे मिले उनसे मैंने भोजन किया। तो बेटा, इस पैरा को पढ़कर हमने जाना कि राजा ने अगले दिन दोनों भिखारियों को दरबार में बुलाया और युवा भिखारी से तरबूज के बारे में पूछा। युवा भिखारी ने कहा, उसने वह तरबूज सब्जी वाले को बेचकर उन पैसों से भोजन कर लिया। तो चलिए आगे की रीडिंग करते हैं। राजा ने अब दूसरे भिखारी से पूछा, क्या तुम्हें ईश्वर ने कुछ दिया था? बूढ़े भिखारी ने कहा, कल जब आपसे कुछ नहीं मिला तो मैं बाजार में भीख मांगने चला गया। वहां एक सब्जी वाले ने मुझे एक तरबूज खाने को दिया। जब घर आकर मैंने उसे काटा तो उसमें सोने के सिक्के भरे मिले। अब राजा की समझ में आ गया था कि सबको दान देने वाला सचमुच ईश्वर ही है। तो बेटा, इस पैरा में बताया गया है कि जब राजा ने बूढ़े भिखारी से पूछा तो पता चला कि वह तरबूज भिखारी को एक सब्जी वाले ने दान में दे दिया था। तरबूज के अंदर भरे सोने के सिक्के भी बूढ़े भिखारी को मिल गए। इस तरह राजा को एहसास हुआ कि इस संसार में उस ईश्वर की मर्जी से हर किसी को उसके भाग्य का लिखा मिलता है, उससे उसका भाग्य कोई छीन नहीं सकता। तो चलिए बच्चों, अब आ जाइए शब्द ज्ञान पर, यानी कि वर्ड मीनिंग्स पर। तो बच्चों, यहाँ पर आपको कुछ शब्दों के अर्थ दिए गए हैं जिनके आपने सेंटेंसेस बनाने हैं। तो बच्चों, मैं आपको कॉपी पर लिखने का ढंग बता रही हूँ। आपने मेरे बताए हुए पैटर्न के अनुसार ही सुंदर सुंदर हैंडराइटिंग में अपनी कॉपी पर शब्द, अर्थ और वाक्यों को लिखना है। सबसे पहले आपने लेफ्ट हैंड साइड पर तिथि लिखनी है, यानी कि डेट, जिस दिन आप कार्य कर रहे हैं। राइट हैंड साइड पर आपने लिखना है गृह कार्य। अगली लाइन में पाठ तेरह। नेक्स्ट लाइन में ईश्वर he deta है। नेक्स्ट लाइन में अर्थ, वाक्य। इसका पहला शब्द है दानी। दानी मीन्स दान देने वाला। इसका वाक्य बनेगा राजा बलि बहुत बड़े दानी थे।
हमारा अगला शब्द है आयु। आयु मीन्स उम्र, यानी कि एज। इसका वाक्य बनेगा, भगवान मेरे माता पिता की आयु लंबी करे। तो बच्चों, आज की कक्षा में हमने पाठ नंबर तेरह Ishwar he deta है पाठ की रीडिंग की और उसके डिफिकल्ट वर्ड मीनिंग डिस्कस किए और साथ में हमने वाक्य बनाने भी सीखे। अब आपने इस पाठ की अच्छी तरह से रीडिंग करनी है और साथ में वाक्य बनाओ को सुंदर सुंदर हैंडराइटिंग में मेरे बताए गए पैटर्न के अनुसार अपनी कॉपी पर लिखना है। अगली कक्षा में हम फिर मिलेंगे। Till then good bye.